Hello friends, welcome back to my channel. Friends, ये मेरे पास बुकरम है जो मैंने बुकरम को चार इंच लिया हुआ है। मुझे ये गला बनाना है तो मैं तीन इंच की गले की चौड़ाई लूँगी। इस तरह से मैं गले को तिरछा रखूँगी। मुझे आठ इंच का गला चाहिए तो मैं आठ इंच पे निशान लगाऊँगी। फ्रेंड्स, जब हम बुकरम पे गला बनाते हैं तो जितना हमें तैयार चाहिए उससे आधा इंच एक्स्ट्रा लेते हैं। इस तरह से बीच में एक लाइन खींचेंगे और ऐसे गोल कर देंगे। तो इसको मैंने इस तरह से शेप दी है। फ्रेंड, जो भी आप गला बनाएंगे आपको इस बॉक्स में ही शेप बनानी है। इस तरह से आप इसको बना लीजिए। इस तरह से देखिए, यहाँ पर मैं थोड़ी सी बुकरम को छोड़ दूंगी और इस तरह से कट करूंगी। फ्रेंड्स, इससे आपका गला इधर उधर नहीं जाएगा। इसको मैं बाद में काट दूंगी। अब मैं एक कपड़ा लूँगी, उस पर मैं इस तरह से रख के और साइड से मैं पौन पौन इंच के आसपास थोड़ा कपड़ा ले लूँगी। इसको मैं बाहर से कट कर दूँगी। अब मैं इसमें बीच में सिलाई लगाऊंगी। आप इसको सुई की सहायता से भी कच्चा कर सकते हैं। और इसके बाद इस तरह से ऐसे देखिए मोड़ दीजिए। फ्रेंड, इसमें चुन्नटें आए कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से आप, ये मैंने इस तरह से कर दिया है। अब मैं इसको कट कर दूंगी। मैं इसका सेंटर पॉइंट बनाऊंगी। फ्रेंड, कोई भी गला बनाएंगे आप इसी तरीके से ही बनाएंगे, बहुत इजी है ये। अब देखिए, इसको मैंने इस तरह से सेंटर पॉइंट करके, फ्रेंड देखिए, जब हम बीच में से अगर हमारी हल्की भी तिरछी हो गई लाइन तो देखिए सेंटर पॉइंट नहीं आता है। आप देखिए इस तरह से आपको बिल्कुल एक सेंटर पॉइंट में ही लाइन खींचनी है। ये मैं गला उल्टा, मेरा ब्लाउज पीस ये सीधा है। इसी तरह से आप सूट में भी गला बनाएंगे। आप बीच में इसमें कच्चा कर लीजिए और बुकरम के पास पास सिलाई लगानी है। फ्रेंड्स, बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगाएंगे, पलटने में इजी रहे नहीं रहता है। तो यहाँ पर इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छे से ऐसी सिलाई लग गई है। इसको अब आप थोड़ा छोड़ के कपड़े को कट करेंगे। आप ऐसे फोल्ड करके भी देख सकते हैं कि आपका एक परफेक्ट गला लगा है या नहीं। बहुत ही अच्छे से गला लगा है और फिनिशिंग भी बहुत अच्छे से आएगी। लेकिन बनाओगे आप इसी तरीके से ही। यहाँ पर देखिए, ये मेरा शेप थोड़ी बीच में आके हल्का सा, देखिए मैंने गोल नहीं बनाया है, ये पान की शेप में गला है। तो आप इसी तरह से ही करेंगे।
आप जगह जगह इसमें कट लगाएंगे। कट लगाने से हमारा गला बहुत इजीली मुड़ जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप बुकरम पे सिलाई लगाएंगे तो अच्छे से नहीं मुड़ेगा और मोटा मोटा सा रहेगा तो अजीब लगेगा। आप इसी तरह से ही बुकरम के पास लगाएंगे और देखिए अब इसको आप ऐसे ही मोड़ दीजिए। कहीं भी मेरे कपड़े में कोई भी चुन्नट, कोई झोल नहीं आया है। बहुत ही अच्छे से मेरा गला बन गया है। इस तरह से आप देखिए, मैं इसको अंगूठे की सहायता से ऐसे कर रही हूँ। आप इस पर प्रेस कर लीजिए तो बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह से ही गला बनाइए। तो ठीक है फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए।